हेलो फ्रेंड हमारे चैनल में आपका सौगत है आज हम बनाने वाले हैं चावल की खे वो भी भंडारे जैसी वाली खीर बनाएंगी जो हमारे हैं मंडारे में खे र renovation जो सबको बहुत ज़्यादा पसंद है चावल की खीर बनाने के लिए हमने ये रादम ले लिए हैं ये किस्मिस ले लिए काजू हैं मखाने हैं और ये आदीकरी चावल है जिसको हमने धो लिए ये नए चावल है और ये किसानारियल इलाइची दूद ये स वाट शडम rhyme की पर दना आप खिल् compensation secret उनक है जो पिलड़ कि मःगा में यह प्रकव सब्सक्राइब नवर पवल अवाट था वर ग्यृड ट Everything is बें, मृट़ राइब शचल करेंगे वब गरम होंक है के छ कवाट पर नोड़िए और पतीला हमारा गरम हो गया अब इसमें हम डालेंगे एक चम्मज घी यह हमने घी डाला है यह हमारा घी पिगल रहा है यह हमारा घी गरम हो गया है अब इसमें हम डालेंगे यह अपने ड्राइ फूट इसको फ्राइ करेंगे अब इसको फ्राइब कर देंगे इसको फ्राइब कर लेंगे हमारे ड्राइब फ्राइब हो गए अब इसको निकाल लेंगे देरे देरे करके इसको निकाल लेंगे हमने ड्राइब फूट को निकाल लिए फ्राइब करके अब इसमें डालेंगे घी परसे यह हमने देजी घी लिया है घी डालेंगे और जो हमने चावल को पानी में फूल आया था अब उसको भूनेंगे ये चावल को भूनेंगे अच्छी तरह से चावल हमारे प्राई हो गए है अब इसमें हम डालेंगे एक गिलास पानी अब इसमें डालेंगे दूद अब इसमें डालेंगे हम दूद और इसको पकने देंगे अच्छी से और अब इसको पकने देंगे यह पक रहा है अब इसमें हम डालेंगे इतनी सक्कर और इसको अच्छी तरह से पकने देंगे अब इसमें डालेंगे किसा हूवा नारियल जे इसको अच्छी तरह चला लेंगे अब देख रहिए मरे चाफूल अच्छी तरह से पक्रंड़ और इसको और पक्रें धित depends अब इसमें डालेंगे एलाइची यह लाइची हमने कूट के रखे थी इसमें डालेंगे एलाइची और उसको अच्छी तरह से पतने देंगे अंधुक्योति आप तरह थी इसमें ड्राइची दालेगे इसमें ड्राइची तरह से छला लेंगे आप देख सकते हैं हमारी खीरवन के रेड़ी हो गई है यह देखिए पुरा चावा पक्किया है और दूद में मिक्स होके है जब भी आपको खाने कमन करें फिर आप ऐसे इसली तरीके से घर में बना सकते हैं और हमारा वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज मचे लाल बटन दी गई हो इस पे क्लिक किजिए सब्सक्राइब हो जाएगा प्लीज जाद से जादा हमने सपोर्ट कीजिए और हमारी वीडियो को लाइक कीजिए थैंक्यू